सद्गुरु दर्शन दा अनंद मान रही गुरु स्वारी साथ संगत सब तो पहला मैं बेंती करांगा गरीब नुआ सचे पात्षाजी दा होकुम भी है पे सारे माई पाई किर्पा करके अपने अपने थांते बैठके थोड़ा समा अपन सद्गुरु सचे पात्षाजी दे चरना विच होर हाजरी लवा लिए गुरु इतिहास गुरुबाणी नाड जुडंदा जो एस सुपाग समा सानु प्रापत होया है इस्तालाहा ले लिए तो सब तो पहला मैं बेंती करांगा सब माई पाई एक वार किरपा करो गज के कहो तानसरी सद्गुरु गोबिंद सिंग सचे पात्षाजी एक वार फिर किरपा करो सब गज के कहो तानसरी सद्गुरु राम सिंग सचे पात्षाजी संत त्यान सिंग जी कादराबादी शद्गुरू हर्गविंद सह्ब सच्टे पात्षाजी ता मंगल कर देया हुया भाधु निदी गुरू हर्गविंद सह्ब सच्टे पात्षाजी ता बचन कर रहे ने के इन दिने जेस दे बालक सपुत्तर ने पाव पोत्रे ने खंडे पाहुल दे के सिंगा दा पंथ जेड़ा है उस दी सिर्जिना कीती अज खालसा साजना दिवस है आप जी ने आसा जी दी वार विच रागी महा पुरुखां पासों सद्गुरु सचे पाथशा जी दी पावन बाणी विच्चों एशवद सरवन कीते हन वैसाख सुहावा तां लगगा है जा संत पेटा हर सोई अते एसे ही शबद अरंब विच्च सद्गुरु अरजन देव सचे पाथशा जी एवी बचन करदे ने वैसाख तीरिन क्योवड या जिन्ना प्रेम बिशो हो जदो से एस शबद देवारे विचार करदें ते एक दो गल्ला में होर एस दे संबंद विच्ची कर लेनी चाहाँगा के अज संगरान दा दिहाडा है संगरान तो पाव की हुंदा है के जदो सूरज एक राशी तो दूजी राशी विच जान दा है उसनों संक्रांती क्या जानता है ते पंजाबी विच उसनों असी संक्रांत कहीं दे है इससे वास्ते बारां राशियां ने और बारां ही महीने हन जेड़ा ए महीने है क्योंके तुसी सारे बहुत सारे स्रीर इसकाल नो जान दे हो के बारां राशियां विचो पहली राशी जड़ी है ओ है मीन राशी ते दूसरी राशी जड़ी है ओ मेश राशी है जिसनो असी पंजाबी विचे मेख राशी आख देया पाव मेख राशी वाड़े दिन जिस दिन मेख राशी विचे सूर्ज प्रवेश करदा है ओस दिन नू वैसाखी दा दिन आख्या जान दै एस दिन नू बहुत बड़ी महानता प्रापत है जदो असी इतिहास नू पढ़ देयां ता सब तो पहलना साथे सामने एक गाला उंदी है कि जिस दिन साहिव सिरी सत्गुरू नानक देव सचे पातिशाजी ने जगत परमन प किरपा करन लई लंबे पंद ते पहे सद्गुरू जी अपने साथी पाई बाला जी और पाई मरदाना जी नू नाड़ लेके ते ओस दिन भी वैसाखी दा दिन है एस तो बाद जदो दूसरा स्टेप आउंदा है सद्गुरू नानक देव सचे पातिशाज गरीब नवाज जी जदो हरिदवार जानदे हान ओथे आप जी ने साखी सरवन कीती है के जदो पंदत लोग चड़ देनू पाणी सुट रहे सन ओस वेड़े गुरू नानक देव सचे पातिशाज जी ने उनना दा परमन विर्त करन वास्ते लेंदेनू पाणी सुट के उनना नू ए दस्य के ऐ जदो सी पाणी सुट के अपने पितरानों त्रिपत करना चाहूंदे हो जड़े बज़र्ग चड़ाई करака चुके ने उनना नू पितरा खिया जानदे जद़ा तुसी उनना न त्रिपत करने वास्ते ऑपाणी सुट दे ओउ पाणी ओथो तक नहीं पहुँच सकदा जे ओठों तक कोई पाणी पाँच सकदाया ते ओँ है नाम दापाणी ओँ पाणी पाणी पाँच सकदाया जेड़ी कोड बिछ कोई भी आदमी नाम जा पदाया ते ओशदे पितर आपने आपही तरिप्त हो जान देने जिस दी मिसाल सानु सद्गरू सचे पादशाजी दी पुवित्र बानी चो मिल दी है के प्रहलाद जाने के इक्की ही कोल उदारे पाव पिशलियां आते अगलियां कोलां अपने आप तर जान दियाने जिस कोल विच कोई ब्रहम गियानी नाम जपनवाडा महापुर खूंदा है तो एस वास्ते सद्गरू जी ने एक परमदूर कीता सानु करम काड़ तो कड़िया और ग्रीब नौास सचे पादशाजी ने सच नाम नर सानु जोड़िया एस तो औबाद तीसरी एक मशुहूर साखी है कि सद्गरू अमर्गदा सचे पादशाजी ने गुएंदवाल साहिब दी जिनो बाौली तयार कीती ओवी दिन वैसाखी दा सी ओवी दिन एक करांथी कारी दैन है जिते गरू नानक साहिब दा चलना करांथी कारी है जिते सद्ग्रू नानक देव सचे पादशाजी दा बंडतानों संबोधन करके उना दे परमनों नविर्थ करना ओ एक करांती कारी कदम है ओ थे एवी एक करांती कारी कदम सी के गोईंदवाल साहिव दी बौली तियार करके सद्गरू सचे पादशाजी ने एक इर्पा की दी के कोई उच्चा नीमा नहीं सारे ही इस विचो जल ला सकते ने और सारे ही लोग नाम जपके जिनी नाम ते आया गए मसकत काल नानक ते मुख अजले केती शुटी नाड सारे ही इस संसार सागरतो पार हो सकते ने एक कोई वक्रेवा नहीं कोई उच्चा नीमा नहीं इस तो बाद सद्गरू सचे पादशाजी दी एक वसाखी और हो रहूं दी है वसाखी या थे बहुत सारी हों दी है पर गुरू गोविंद सिंग सचे पादशाजी ने सतारा सो शपंजा बिकरमी नो जेड़ी वसाखी आई उस उत्ते खालसा साजे या उस दा कारण की है उदा पिशोकड की है क्यों ये देन चुने आ सद्गरू सचे पादशाजी ने जैसनो आसी सोड़ा सुनद नमेदी वसाखी याख देया मैं एक होर अर्ज कर देनी चाहाँआगा आम करके तुसीं जदों इतिहास पड़ देने विद्यार थी ते उनना दे अगए के पंबल पूसा जा खड़ा हुंदा है सोड़ा सुनद नमेदी वसाखी जड़ी है ओ वसाखी ती मारच दी है ते बहुत सारे लोग हिस्प लेखे वज़ फासदान देने जड़े नमेदी विद्यार थी ने खास करके पर एक यी कारण होया कि ओस विड़े ती मारच दों वसाखी सी होन अप्रैल दे अद्वच वसाखी जाके यूँदी है क्यों कि इन्हा ज्यादा थित्तांदा फर्क पैगिया इसे गलनू लेके पिछले समय दुरान एक कलेंडर बढ़े आ जिसनू नानक शाही कलेंडर आख्या गया और ओ नानक शाही दे ना दे उत्ते साड़े उत्ते ओही कलेंडर जेड़ा सी जेड़ा कोई वग्यानिक कलेंडर ना होके साड़े पशोकरनाड समंदत ना होके साड़े उत्ते थोपन दी कोशिश कीती गई मैं एक अर्ज कर देयां कि जेड़ा आजकल कलेंडर अंग्रेजी कलेंडर चालदा है एस नो ग्रेगोरियन कलेंडर आख्या जानदा है एस तो पहला यूलियन कलेंडर चालदा सी केमे केमे ए तबदीली या ये लंबी गल है मैं सिर्फ एनी गल करांगा कि जदो अंग्रेजा ने ग्रेगोरियन कलेंडर नो अपनाया ग्रेगोरी इन ग्रेगोरी सी अठमा ओ पोप सी उस विडे दा 1592 विच ओस ने ड्सक लेंडर जेड़ा सी उतियार कीता सी ओस तों 170 साल बाद अंग्रेजदा ने इंग्लेंड वाड़या ने एक कलेंडर जेड़ा सी ओस नूं अपनाया जुलियन कलंडर नो शड़ दता तो जदो एक कलंडर अपनाया गया उनादे विच फर्क बढ़ा सी दिनादा फर्क सी एस वास्ते बारां दिनादा फर्क पाया गया बारां दिन अगे कर दता गया पाव बारां दिन अगे शड़ दते गये एह स्तंबर पंद्रा सो एह स्तारा सो बहन्जा दी गाल है स्तारा सो बहन्जा दा सिटमर जेड़ा अए उन्नी देंदा महीन है क्यान के दो सितमबरनों एग अबाद जानदा थे दो तो अग्ये सिद्धा चौधा स touchscreenर आउनदा तैन चार पांच शे साथ आठ जड़े ने ओ देन विच्चों मेस हो जानते ने दूजे कलंडर नाड नू एस दे नाड मलोण वास्ते एक काम कीता गया सी एस वास्ते जड़ियां पंदरा सो स्तारा सो बवंजा तो पहला दियां जड़ियां कटनावाने ओना नू जड़ों उसी वेक देयां ते ओ साथे सामने एक अला आउंदी है कि ओना दा फरिक साथे देशी महीने नाड़ों बऑता जयाता नहीं जड़ों असी गुरु अविन सुझ स souvent देवतार दि अल करदेयां ते ओनों भी साथे सामने एक अला आवेगी के साथगरू सचे पादशाजी दा पवित्र आगमन जड़ा पटने दी तरती ते ओ तेईपो नू होया है ते ओस दिन बाई दिसंबर सी बाई दिसंबर तेईपो पाव अंग्रेजी महीना जड़ा है ओ एक दिन पिछे सी परन्तू ओ बाराँ दिन अगे होन करके ओ जड़ा फर्क सीगा ओ निकल गया एस वासते ओ जड़े देनने ओ अगे बद गये ते ओ जड़ा महीना सी वैसाखी दा पुर्भ भी जड़ा है ओ भी अगे आगया ती मार्च दी बजाए गयारा बारा नो ओ लग पया फिर होड़ी होड़ी थोड़ा फर्क जड़ा है ओ तब्दीलिया जड़िया ने ओ आजांदिया ने ओन तेरा जा चाओदा नो ओ दे कुछ लोग जड़े ने ओ तेरा तरीक नो फिक्स कर दे कोई कोई गल कर दे प्रंटु शाड़ा दिन जड़ा है ओवे साखीदा देन एश दिन ते शाहिव गुरू कल की तर पाध्षा जी ने खालसा साज़ेया तो मैं अर्ज कर रहे हैं साखालसा साज़न दे पिछे कारण की सी ये दिन चुनदे पिछे कारण की सी साध्ग्रू सचे पात्षाजी एग करांतियां बेकर हैंने केडियां करांतियां हो इँआ एक करांती और बड़ी बड़ी हों दी असा ड़े इतिहास पेछ गुरू अमरदास सचे पात्षा पाई पारो दी अर्ज ते ए दिन जड़ा है वे साखी दा दिन जड़ा एस नो सिखां दा पहला पुर्व निश्चत कर देने के एस दिन ते संगत आन के सद्गरू सचे पाधशाजी दा दरिशन कर सक दी है एस वास्ते एस सिखां दा पहला पुर्व भी है एवी एक करांती कारी कदम सी एस तो पहला कोई भी पुर्ब जड़ा सी ओ नहीं सी मनाया जान दा एस तो बाद जदो ऐसी आउंदे हैं गुरू हरक्रिशन साहिब सच्चे पादशा दिली विखे जोती जोत समाऊन देने और एक बड़ा वड़ा करंती कारी कदम एस वास्ते है के साथगरू हरक्रिशन साहिब सच्चे पादशा ने एक द्रड़ता बक्षी एक कौम नो सिद्धा राद असे हा के कौम किसे दे अगे चुके ना पंथ गुरू नानिक दा किसे दे अगे चुके ना बलके आपणिया मानतावानू गुरू प्रमप्रावानू गुरू सिद्धानतानू पूरण रूप वेचे द्रड़ विश्वाश नाल लागू रख सके संसार वेच इस वासते ही और अंगजे बादशा जदो गुरू हरकरिशनसाईब सके पादशादा दर्शन करनवासते हों दा है बंगला साइब ते ओस वेड़े 10-12 मिन्ट तक सद्गरू सचे पादशा दे दर्वाजे ते खड़ोता रहींदा है पर सद्गरू जी उसनो दर्शन नहीं देंदे ते ए बचन कर देने के तुर्क दे मत्य नहीं लगना पाव एसी तुर्कदा अर्थ केवल मुसल्मान नहीं तुर्कदा अर्थ हिंसक है असल वेज तुर्कदा अर्थ जेड़ा है ओ हिंसक मन्ריा जांदा है के जेड़ा लोक जैनोन काद कर देने उप हमें कोई वी होवे उसनो तुर्क आख्या जा सकत है इसे वास्ते हैसे गुरू गुरु गोबिन सिंग् सच्चे पाधिशा जी धी जिदो बाणी पड़ देयां ते ओ ते एब ही नहीं केवल के तुर्क जेडे ने मुसलमान जेडे ने ओ माडे ने तुरकन कहँखपाऊंदा शदांथ ए नहीं तुर्कन कैस पाउंदा स्दांत एया के संसार नो दोख देन वाड़े यांता नास करने इस वास्ते सद्गरू जी किसे दे विरोदी नहीं पर ना सद्गरू सचे पाथशा किसे खास कौम दे पक्खी ने जेड़ा दबाया जानदा है उदे पक्ख विच खलोंदेने सद्गरू सचे पाथशा एस वास्ते सद्गरू सचे पाथशा जी ने इना दिनानो चुनेया तो गरीबनवास सचे पाथशा जी ने एस तो पहला एक वड़ा हमन जाग नैना देवी दे अस्थान दे कीता और ग्रीबनवास सचे पादशा जी ने जदो हमन जाग कीता ते उस दे बारे ग्यानी ग्यान सिंग जी पंथ परकाश वेच जिकर कार दे ने और ग्रीबनवास सचे पादशा जी ने जदो हमन जाग कीता उदे जो प्रापती की होई और ग्यानी ग्यान सिंग जी कहीं जदो हमन जाग कीता गया ओदे विचो खडग रूप प्रमेशर जेडा सी तलवार जेडी सी शक्ती रूप विच किरपान जेडी सी ओ निकली ओगेंदे ने जदो ओग किरपान निकली ते सद्गरू सचे पादशा जी ने एक रुपा कीती के सारे लाकियां दे विच सनेहे पे जे गए सारे लाकियां विच चिठियां पे जियां गई हैं के बाद तो बाद संगत आवे जिसने शक्ती दा दर्शन करना है ओ कर सकता है तो सत्संगी जनों होया की ग्यानी ग्यान संग जी कहीं देने ताही सो देवी हने आद काल तो चल दी आ रही ओ जड़ी शक्ती सी ओ तर्वार जड़ी सी ओ खडग जड़ी सी ओ जदो देवी दे अथ विच आई ते उसने संब नसंब आद संब आते नसंब दा विनाश कीता ते कहीं देने के सो किरपान गोर कर आई हमन करन पर साद ओ किरपान ओ शक्ती जड़ी सी हमन करन करके गुरू कलगी तर पात्षा जी दे हस्त कम लाविच आई और ओ ही किरपान है जड़ी खाल से रू सद्गरू सचे पात्षा जी बक्ष देने एक नमा रूप सानू दिता एक नमी मर्यादा सानू दिती जदो वसी गुरू नानिक देव सचे पाधशा जी दा बारा माँ पड़ देयां तो खारी बाड़ा